शिवराज सिंह का ड्राफ्ट रिजेक्ट, Kailash Vijayvargiya का फैसला। नमस्कार, आप देख रहे हैं द khabardar news. तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। मध्य प्रदेश की शिवराज सिंह चौहान सरकार द्वारा तैयार किया गया भोपाल का मास्टर प्लान का ड्राफ्ट मध्य प्रदेश सरकार के नगरीय प्रशासन मंत्री श्री Kailash Vijayvargiya ने रिजेक्ट कर दिया है। अब भोपाल का मास्टर प्लान फिर से बनाया जाएगा। इस बार भोपाल के विधायक और सांसदों की मर्जी के मुताबिक भोपाल का मास्टर प्लान तैयार किया जाएगा। मंत्रालय में हुई भोपाल के भाग्य विधाताओं की मीटिंग। नगरीय विकास मंत्री विजयवर्गीय ने शुक्रवार को मंत्रालय में भोपाल मास्टर प्लान के ड्राफ्ट के संबंध में बैठक बुलाई। इसमें पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक कल्याण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार कृष्णा गौर, भोपाल महापौर मालती राय, सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर, विधायक रामेश्वर शर्मा, विधायक भगवान दास सबनानी, आतिफ अकील, पूर्व विधायक ध्रुव नारायण सिंह, पूर्व निगम अध्यक्ष शैलेंद्र शर्मा, प्रमुख सचिव नीरज मंडलोई, बीजेपी जिला अध्यक्ष सुमित पचौरी भी मौजूद थे। मास्टर प्लान का प्रेजेंटेशन आयुक्त town and country planning Shrikant Bhanot और जॉइंट डायरेक्टर सुनीता सिंह ने दिया। प्रेजेंटेशन के आधार पर जनप्रतिनिधियों ने आवश्यक सुझाव दिए। भोपाल के नए मास्टर प्लान में क्या होगा, मंत्री Kailash Vijayvargiya ने कहा कि भोपाल के तालाब, विशेष रूप से बड़ा तालाब, राजधानी की लाइफलाइन माना जाता है और भोपाल आने वाले पर्यटकों के लिए विशेष आकर्षण का केंद्र रहता है। तालाब और भोपाल की पुरातत्वीय विरासत को संरक्षित करते हुए मास्टर प्लान के प्रावधान में किए जाएंगे। उन्होंने जनप्रतिनिधियों से कहा कि राजधानी भोपाल का पैतृक से ट्रैफिक प्लान तैयार किया जाएगा। इसमें सड़कों की पर्याप्त चौड़ाई, फ्लाईओवर और मेट्रो सेवा के विस्तार पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। विधायक रामेश्वर शर्मा और बिल्डर की यूनियन भोपाल मास्टर प्लान के खिलाफ थे। भोपाल मास्टर प्लान 2031 में आई आपत्तियों पर सुनवाई पिछले साल 9 अगस्त से 5 सितंबर तक हुई थी। आखिरी चरण में जमकर हंगामा हुआ था। हुजूर विधायक रामेश्वर शर्मा, कांग्रेस नेता नरेश ज्ञान चंदानी समेत किसानों ने कृषि भूमि को कैचमेंट एरिया में शामिल करने समेत कई बिंदुओं पर नाराजगी जताई थी। बिल्डर की यूनियन क्रेडाई ने भी कई मुद्दों पर आपत्तियां ली थी। इससे पहले सरकार ने मास्टर प्लान का ड्राफ्ट 2 जून को जारी कर दिया था। ड्राफ्ट जारी होने के 30 दिन के अंदर कुल कुल 3005 आपत्ति और सुझाव मिले थे। इसमें बड़ा तालाब किनारे बसाहट, बाग एरिया समेत कई रहवासी इलाकों को लेकर आपत्तियां आई थी। नगरीय विकास एवं आवास विभाग के उप सचिव केबीएस चौधरी कोलसानी ने दावे आपत्तियों पर सुनवाई की थी। 19 साल से लावारिस है भोपाल। 2005 में एक्सपायर हो गया था पिछला मास्टर प्लान। भोपाल का आखिरी मास्टर प्लान उन्नीस में जारी किया गया था, जो 2005 में समाप्त हो गया था। इसके बाद से मास्टर प्लान का इंतजार किया जा रहा है। हालांकि बीच में तीन बार मास्टर प्लान को लेकर कवायदें होती रही हैं। 2021 में तो इसे लेकर दावे आपत्ति भी बुलाए गए थे। हालांकि इसमें कई बड़े संशोधन किए जाने थे। बड़ा तालाब के catchment area, tiger movement area, सड़कों आदि को लेकर सह संशोधन थे। इसके चलते यह ड्राफ्ट जारी नहीं हो सका था। इस साल फिर से मास्टर प्लान को लेकर सारी कवायदें हुई हैं, लेकिन फिर से यह खारिज कर दिया गया है। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।